देखो यह question है में 2020 का ठीक है question के रहा है let x plus 10 to the power 50 plus x minus 10 to the power 50 is equal to a0 plus 7x plus a2 x square so on up to a50 into x to the power 50 for all x belongs to r then a2 upon a0 is equal to आप देखो यह x plus 10 to the power 50 plus x minus 10 to the power 50 है इसका binomial expansion लिखेंगे दोनों का individual तो आप देखो यहां पे जो even power आएगा 10 का वो add हो जाएगा लेकिन जो odd power 10 का आएगा वो आपस में cut जाएगा ठीक है तो इसका finally जब expansion लिखेंगे तो सिर्फ और सिर्फ even power वाला लिखेंगे ठीक है 2 times 50 C 0 ठीक है 50 C 0 10 to the power 50 ठीक है plus 50 C 2 ठीक है x square x square 10 to the power 48 and so on on plus 50 C 50 ठीक है x to the power 50 और 10 to the power 0 1 अब आप देखो यहां constant फिर x square फिर x to the 4 up to x 50 सिर्फ और सिर्फ even power वाला एक्जिस्ट करेगा आप को होगे कि यहां odd power 1 भी दे रखा x to the 1 तो इसका मतलब a1 जो होगा वो आपका 0 होगा ठीक है a3 यहां जोएगा वो 0 होगा यह 49 तक वो 0 ही होगा ठीक है तो यह आपका final expansion बना हमें bother भी करना है सिर्फ a2 और a0 के बारे में यहां से देखो a2 लिखेंगे a2 क्या लिखेंगे a2 is equal to 50 C 2 10 raise to the power 48 और a0 कितना है coefficient का ही तो है तो a सब 0 कितना है 50 C 0 10 raise to the power 50 ratio कह रहा है a2 upon a0 which is equal to 50 C 2 50 C 0 1 के बराबर देखो 10 raise to the power 48 10 raise to the power 50 है तो नीचे आ जागा कितना 100 ठीक है एक्सपैंड कर लो 50 into 49 upon 2 into 100 ठीक है आप ऐसे कर लो इसको पचास चो के 200 ठीक है 49 पटा 4 which is equal to 12.25 ठीक है तो यह आपका correct option a बना ठीक है ऐसा x plus a to the n plus x minus a to the n कराया हूं expansion ठीक है वो भी और आप expand करके भी देख लो सिर्फ और सिर्फ even power वाले हिंटा हमाएंगे खुद देखो ना कि odd में minus 1 करेंगे तो minus 1 बाहर आ जाता है लेकिन even में minus 1 का square करेंगे तो वो 1 बन जाता है ठीक है इसलिके फाइनली 12.25 आ रहा हूं